नमस्कार बच्चों, आज के कार्यपत्रक चौंसठ में हम रचनाएँ भाग चार में ऐसे त्रिभुज बनाना सीखेंगे जिसमें हमें आधार, उसका आधार कोण और अन्य दो भुजाओं का अंतर दिया हो। पिछली वर्कशीट में हमने ऐसा बनाया था जहाँ पे अन्य दो भुजाओं का योग दिया था। अब की बार केवल अंतर यह है, अन्य दो भुजाओं का अंतर दे रखा है। जैसे एक त्रिभुज की रचना करनी है जहाँ पे आपको आधार बी सी दिया है, कोण बी दिया है, अन्य दो भुजाओं का अंतर A B minus A C या A C minus A B दिया है। तो अब आपके पास दो स्थितियाँ, एक स्थिति ये है A B minus A C वाली, एक स्थिति है A C minus A B वाली। तो चलो हम पहली स्थिति लेते हैं A B minus A C वाली, जहाँ पर ए बी बड़ा है और ए बी में से ए सी घटाना है। तो अब इसकी रचना के चरण आप देखना बिल्कुल वैसे ही है जो मैं, जैसा मैंने आपको पिछली वर्कशीट में बताया था। सबसे पहले आधार बी सी बनाया, ठीक है, ये बना दोगे आधार बी सी। फिर इसके ऊपर आप जितना कोण आपको दिया गया है बी एक्स करके बी को केंद्र लेकर आप बी पर दिए बिंदु के बराबर एक कोण बनाएँगे जिसको हम एक्स बी सी ऐसे नाम देंगे। अब किरण बी एक्स से A B minus A C का बराबर रेखाखंड कीजिए। उसके बाद हम यही करते थे, जितना हमें अंतर हमें दिया उतना रेखाखंड करते थे और उसको सी डी से मिला देते थे, ठीक है। तो ऐसे ही हुआ, सी डी को मिला दिया। अब सी डी का लंब समद्विभाजक बनाना है। लंब समद्विभाजक आपको बताया गया था मैंने कैसे बनाना है ये लंब समद्विभाजक। सी पर लेकर आपको एक चाप ऊपर लगानी है, एक चाप नीचे, और फिर आप प्रकार को हिलाना नहीं है, डी को केंद्र लेके एक चाप ऊपर एक चाप नीचे, और इस प्रकार से इसको मिला दीजिए। तो ये सी डी आपका लंब समद्विभाजक है, जैसे लास्ट वर्कशीट में बनाया था एग्जैक्टली वैसे। अब ये पॉइंट ए आपको ऊपर मिलेगा, ठीक है, इस तरह से ए बी सी बन जाएगा। यहाँ पर क्या फ़र्क है दोनों जगह मैं आपको ये बता रही हूँ, बिल्कुल एक जैसे प्रश्न है ये। यहाँ पे चलो पहले दूसरी स्थिति देख लेते हैं। दूसरी स्थिति में आपके पास ए बी और ए सी में इस तरीके से है कि ए सी बड़ा है तो ए सी में से ए बी घटाना है। तो आप आधार बी सी बनाओगे, जैसे आपने बी सी बनाया, एक्स बी सी ऐसे कोण बना दोगे जैसे पीछे में बनाया। अब की बार विपरीत दिशा में बी एक्स से ए सी माइनस ए बी के बराबर रेखाखंड बी डी काटिए। ये विपरीत दिशा में है, ये देखो, ये खास बात देखो, ये विपरीत दिशा में बी डी। अब आप इसको बी डी ये काटा आपने रेखाखंड इधर, इसको सी डी से मिला दिया। अब आपने सी डी का लंब समद्विभाजक बनाया, तो लंब समद्विभाजक आपको बी एक्स पे जहाँ काटेगा वो ए पॉइंट होगा, ठीक है। अब मैं आपको ये बता देती हूँ, पिछले वाले से कुछ भी अलग नहीं है। एक बार हम दोनों को रिवाइज कर लेते हैं। जैसे पिछले वाले प्रश्न का कर रही हूँ जो पिछली वर्कशीट में था, वर्कशीट नंबर 62। अब तुम्हारी चल रही है वर्कशीट नंबर 63, और सॉरी सिक्सटी, सिक्सटी थ्री में जो था वो मैं आपको बता रही हूँ। आज हम वर्कशीट नंबर 64 कर रहे हैं, ठीक है। जैसे उसमें आधार बनाते थे आप बी सी और उसके ऊपर आप ऐसे बना देते थे एक्स करके, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे बी सी बना और उसमें आपने एक रेखा जितना कोण दिया होता था उतने कोण के हिसाब से आपने बी एक्स किरण बना देते थे। फिर आप क्या करते हो, बी को केंद्र लेके आप वो चाप डी काटते हो जहाँ पे दो भुजाओं का योग दिया है, यहाँ पे भुजाओं का योग दे रखा है।
और यहाँ भुजाओं का अंतर दिया है तो डी पॉइंट नीचे होगा थोड़ा, क्योंकि यहाँ पे भुजाओं का अंतर है। यहाँ पे सी डी को मिलाओ, इसमें भी सी डी को मिलाओ, सेम चल रहा है। यहाँ पे सी डी का लंब समद्विभाजक बनाओ तो वो ऐसे बनता है, तो ए पॉइंट अंदर आता है। इसमें जब सी डी का लंब समद्विभाजक बनाते हो तो वो ऐसे बनता है कि ए पॉइंट ऊपर जाता है, ऐसे करके ए पॉइंट यहाँ पे कहीं ऊपर आएगा। आप ये देख रहे हो अंतर, जहाँ पर दो भुजाओं का योग दिया था ए पॉइंट बी डी के अंदर आ रहा है, क्योंकि दो भुजाओं के योग के हिसाब से बी डी का एक बहुत बड़ा जोड़ था, बारह तेरह ऐसे हमने क्वेश्चंस किए थे, तो ए पॉइंट उसके अंदर आ रहा है, अंतः में आ रहा है। फिर इसको ए बी सी ऐसे मिला देते हो तो तुम्हारा पूरा त्रिभुज बन गया। ठीक है, यहाँ पर दोनों का अंतर दिया तो ए पॉइंट आपका सी डी का जो लंब समद्विभाजक है ऊपर ए पॉइंट पे ऊपर की तरफ काटेगा, यानी बी डी के बाहर। फिर आप इसको मिला दोगे तो ए बी सी आपका इस तरीके से त्रिभुज बनेगा। बिल्कुल सेम तरीका है करने का, लेकिन अपने आप ही दिखने में अलग बन जाएंगे, क्योंकि लंब समद्विभाजक की स्थिति इसमें अलग प्रकार की होगी और इसमें सी डी में अलग प्रकार की बनेगी, ऑटोमेटिकली बन जाएगी, उसमें आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। चलो अब हम प्रश्न करते हैं यहाँ पे। जैसे पहला प्रश्न है, एक त्रिभुज की रचना करनी है जिसमें बी सी आठ है तो बी सी आठ बना दो, एंगल बी पैंतालीस है, कोण बी पैंतालीस बना दो, लंबी सी रेखा खींच दीजिए बी एक्स, और दोनों भुजाओं का अंतर तीन पॉइंट पाँच है, तो बी को केंद्र लेके तीन पॉइंट पाँच का चाप लगाओ जो डी पॉइंट पे जाएगा, फिर सी डी को मिला दो, फिर सी डी से आप लंब समद्विभाजक बनाओ। तो लंब समद्विभाजक कैसे बनेगा, आप ऐसे करोगे, सी पे रखोगे, जैसे आपने लंब समद्विभाजक हम ऐसे करते हैं, जैसे आपको सी डी का लंब समद्विभाजक बनाना है ना, सपोज ये तुम्हारा सी है, ये डी है, ठीक है। अब मैंने सी से प्रकार लिया, ऊपर एक चाप लगाई और एक चाप नीचे लगा दी, ठीक है। अब मुझे इसको चेंज नहीं करना, इसको मैं डी पर रखूँगी, डी पे रख दिया, एक चाप ऊपर लगाई, एक चाप नीचे लगाई, इस प्रकार से आपने लंब समद्विभाजक में दोनों ऐसे तुम्हारी चाप आ जाएगी। और फिर इसको मिलाओगे तो वो ऊपर जहाँ ए को काटेगा वो तुम्हारा ए बी सी त्रिभुज हो जाएगा। आ गया ना समझ में। चलो अब हम आगे के प्रश्न करते हैं, ये प्रश्न हम इनको करते हैं। चलिए
तो बच्चों, हमें एक ऐसा ट्रायंगल बनाना है जिसमें क्यू आर छः सेंटीमीटर दी है, एंगल क्यू सिक्सटी दिया है, P R P Q two centimetre दिए हैं। और दूसरा हमें ऐसा ट्रायंगल बनाना है जिसमें बी सी थ्री सेंटीमीटर दिया है, एंगल बी फोर्टी फाइव डिग्री और दोनों का डिफरेंस दिया है टू सेंटीमीटर। तो चलो आओ हम इसे बनाते हैं। पहला क्वेश्चन हम लेते हैं। इसके अंदर आप देख रहे हो कि हमें एक ट्रायंगल, एक त्रिभुज ऐसा बनाना है जिसमें इसका बेस एंगल, नीचे वाला जो आधार है वो छः सेंटीमीटर दिया है और ये साठ दिया है। तो हम इसके लिए कैसा रफ स्केच बना लेते हैं। आप देख रहे हो सिक्स सेंटीमीटर है और ये तुम्हारा सिक्सटी है। वैसे इन क्वेश्चंस में रफ स्केच की इतनी ज़रूरत नहीं होती, तुम्हें मालूम ही है कैसे करना है। बस एक चीज़ नोटिस करो, यहाँ पर P R minus P Q दिया है, P Q minus P R नहीं दिया। जैसे त्रिभुज के हिसाब से हम लिखते हैं तो P Q minus P R देते हैं, तो P R minus P Q दिया है, यानी सेकंड केस या सेकंड स्थिति वो तुम्हें देखना है, यानी डी नीचे की तरफ लेना है तुम्हें।
ठीक है? तो अब इसके लिए मैंने आपका ये ये बना के रखा है क्यू आर को जैसे ड्रॉ करके रखा है सिक्स सेंटीमीटर। अब हम क्या करेंगे, हमें सिक्सटी डिग्री एंगल बनाना है तो हम यहाँ पे लेंगे कन्वीनियंट रेडियस से क्यू को सेंटर लेते हुए हम ऐसे करके एक आर्क बना देंगे। ठीक है, ये बन गया हमारा। और फिर बिना इसको चेंज करते हुए यहाँ से जो हम बनाएँगे ये हमारा सिक्सटी डिग्री होगा और इसको फिर हम आगे ड्रॉ कर देंगे। तो ये आप देख रहे हो, अब मैं इसको नीचे तक बना दूँगी क्योंकि मुझे डी नीचे की तरफ लेना है, इतना मुझे समझ आ गया। तो ऐसे करके हमने एक लंबी सी रे या हम कहेंगे किरण हमने ऐसे क्यू एक्स करके बना दी। ठीक है, अब आप ये देख रहे हो, अगर ये P Q minus P R होता, P Q minus P R, ठीक है, तो मैं डी ऊपर की तरफ लेती। ये है P R minus P Q, तो इसके लिए डी हम नीचे की तरफ लेंगे। तो टू सेंटीमीटर अपना नोट करो कितना है टू सेंटीमीटर। जैसे मैं तुम्हें बताती हूँ कि इसको ऐसे मार्क करना ज़्यादा बेटर रहता है, ऐसे लिया और अपना जो आपका कंपास अच्छा हो उसके हिसाब से आप इसको ऐसे बना लीजिए। ठीक है, और अब यहाँ पे क्यू इधर आर्क रखते हुए, ये देखो, ये नोट करो ये कैसे है, क्यू को आर्क रखते हुए ऐसे नीचे की तरफ ड्रॉ कर लो, यूँ नजर आ रहा है आपको। ठीक है, ये क्यू पर रखते हुए हमने इसको आर्क को ड्रॉ कर दिया। अब इसे आप स्केल से ज्वाइन कर दीजिए। ये हमने क्यू नोट कर लिया, इसको यहाँ पे टू सेंटीमीटर लिख दो जितना बनाया आपने, और आप इसको डी पॉइंट भी नाम दे दो क्योंकि इसको हम हमेशा डी नाम दे रहे हैं, और ऐसे आर और डी को ज्वाइन कर दो बच्चों, इस तरीके से आप इसको ज्वाइन कर दो। ठीक है, मैंने गलत ज्वाइन किया है, गलत हो गया, इसको ठीक, इसको मैं इरेजर से साफ कर दूंगी, मेरी लाइन सेगमेंट थोड़ी वो हुई। उसके बाद अब डी को हम आर पॉइंट से, आर का ये एंड पॉइंट है, इससे मिला देंगे। तो ये बच्चों आपका बन गया डी आर। अब आपको इसका आर डी का क्या बनाना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है। तो हम क्या करते हैं, हाफ से ज़्यादा इसको ओपन करते हैं, ठीक है, और इसको आर्क को लगाते हैं ऊपर नीचे दोनों जगह हम इसको लगाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे लेते हैं और इसको फिर आर्क को ऊपर नीचे दोनों जगह लगाते हैं। पीछे वाले को फिर लो आप अपना, ये देखो ये ऐसे, ये दोनों पॉइंट्स आपके कट हों। तो आप देख रहे हो दो जगह पर ये कट हुआ है। ये दोनों पॉइंट्स को आप डार्क करके ऐसे मार्क कर लीजिए कि ये पॉइंट है और ये पॉइंट है। इसको आपको स्केल से बनाना है ऊपर की तरफ। इसको डॉटेड लाइन ऐसे करके बना लिया करो। ये जहां पर ये टच हुआ ये पॉइंट आपका ए है बच्चों, और इसको आप मिला दो, सॉरी यहाँ पर हमारा पी क्यू नाम है, पी नाम है ये पी, ठीक है, this is P.
पी। अब इसको आर से मिला दीजिए। तो ये जो ट्राइंगल आपका बना पी क्यू आर, ये आपका रिक्वायर्ड ट्राइंगल है। क्लियर हो गया क्वेश्चन? अब इसका रीजन भी देख लो क्यों है। देखो आपको पता है कि पी डी आपका पी आर के इक्वल है, P D is equal to P R, P Q is a perpendicular bisector है, पी डी और पी आर दोनों बराबर होंगे बिकॉज आर डी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। क्यू डी आपको दिया है टू सेंटीमीटर, ठीक है, क्वेश्चन में गिवन है। अब आपका पी क्यू किसके इक्वल होगा, P D minus Q D के इक्वल होगा। कैसे, देखो पी डी पी क्यू किसके इक्वल है, पी क्यू है P D minus Q D, ठीक है, और पी क्यू और पी डी आपका किसके इक्वल है, पी आर के इक्वल है, ठीक है। अभी हमने ऊपर लिखा था पी डी और पी आर दोनों बराबर है, इस इक्वेशन से हमने इसको पी आर लिखा और क्यू डी की वैल्यू टू सेंटीमीटर है यहाँ से। तो अब आप इसको अरेंज करो, टू को इधर ले आओ, ये पॉजिटिव हो जाएगा, इसको इधर ले जाओ, P R minus P Q, तो ये आपका ऊपर वाली लाइन आ गई ना। इस तरीके से रिक्वायर्ड ट्राइंगल है, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, जिसमें हमें ट्राइंगल एबीसी बनाना है। बेस लाइन आपको दिया है थ्री सेंटीमीटर, ये फोर्टी फाइव डिग्री दिया है और A B minus A C two centimetre दिया है। तो अब यहाँ पर देख लो A B minus A C, A B minus A C, ठीक है, तो ये हमारा ऊपर की तरफ ही बनेगा। अभी एंगल फोर्टी फाइव डिग्री है, बी सी मैंने आपका ड्रॉ करके रखा है थ्री सेंटीमीटर और फोर्टी फाइव डिग्री। एक बार जल्दी से आप देख लीजिए कैसे बनता है। आप एक आर्क बनाते हो, फिर पहला लगाया सिक्सटी डिग्री का, दूसरा लगाया सिक्सटी से वन ट्वेंटी का, और सिक्सटी और वन ट्वेंटी के बीच में नाइन्टी डिग्री का। आप ये देखो सिक्सटी से जो लगाया और वहीं से बिना चेंज किए तो ये तुम्हारा नाइन्टी हो गया। नाइन्टी से हमें ऐसे डॉटेड लाइन बना दी, ठीक है। अब फोर्टी फाइव डिग्री बनाने के लिए जीरो डिग्री, जीरो डिग्री इस जगह पर होगा, इस यहाँ वाली जगह, यहाँ पे लेके आपने एक आर्क लगाया, ठीक है। अब बिना डिस्टर्ब किए नाइन्टी वाली साइड से लगाओगे, ये तुम्हारी नाइन्टी वाली साइड है, ठीक है। और दोनों, दोनों जहां पे कट करेंगे वो तुम्हारा फोर्टी फाइव डिग्री होगा। इसको तुम आगे एक लॉन्ग रे से या किरण से ऐसे करके बड़ी सी बना दोगे, ये तुम्हारी लॉन्ग रे बना दी हमने बी एक्स। इस तरीके से आपका 45 डिग्री एंगल ऐसे बना। इस तरीके से आपको प्रकार से बनाना है। अब हमें टू सेंटीमीटर का आर्क कट करना है। हम स्केल से टू सेंटीमीटर का डिस्टेंस बनाएंगे, अपने कंपास को टू सेंटीमीटर ओपन करेंगे और बी पर रखते हुए, क्योंकि हमें बी एक्स को कट करना है, हम अपना ऐसे एक आर्क लगा देंगे। आप ये देख रहे हो कि ये कहाँ लगा, ये टू सेंटीमीटर का लगा है, तो इसको तुम यहाँ लिख भी दोगे टू सेंटीमीटर। ये बहुत छोटा होता है, बहुत छोटे छोटे डिस्टेंसेज है ये इस ट्रायंगल के अंदर ना, बिकॉज डिफरेंस ऑफ साइड्स में ऐसे ही होता है। ये आपने इसको यहाँ मार्क भी कर दिया कि डी पॉइंट है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, सी डी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है। ये जो सी डी लाइन सेगमेंट है इसका हमें परपेंडिकुलर बाइसेक्टर या लंब समद्विभाजक बनाना है। तो कैसे करेंगे, आधे से आधा खोल के ये सी से लिया, एक आर्क ऊपर लगाया, देख रहे हैं, देख पा रहे हो, और यहाँ पे रख के फिर एक आर्क नीचे की तरफ लगा दिया। नजर आ रहा है आपको, ये देखिए डी पे रखा, एक आर्क ऊपर की तरफ लगाया, पुराने वाले को कट करेगा वो, ठीक है।
ये देखो, ये लगा, ओके, नजर आ रहा है। और इसी तरह एक आर्क नीचे की तरफ लगा। अब बच्चों देखो, मैंने एक और ड्रॉ कर दिया यहाँ पर, क्योंकि इसमें बहुत सारे आर्क हो गए तो नजर नहीं आ रहा है। दो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर को अब ज्वाइन करना है। यहाँ पर जब आप ज्वाइन करोगे ना, ये दो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मैंने आपको बताया दिया था, जहाँ आर्क मिल रहे हैं उसको ज्वाइन करो। अब तुम थोड़ा सा मैंने ड्रॉ करके रखा है, देखो तुम ये देख रहे हो कि जब हम इसको ड्रॉ कर रहे हैं ये लाइन ऐसे जा रही है, तुम देख रहे हो कि ये कितना एक दूसरे के पास है लेकिन मिले नहीं। अब हम इनको थोड़ा और एक्सटेंड करना पड़ेगा, इसको हम और एक्सटेंड करेंगे ऐसे, ठीक है, और इसको भी और बढ़ाते रहेंगे इसी तरह। तो एक पॉइंट पे जाके कहीं पे मिलेंगी, ये, ये देखो ऐसे जाता रहेगा, और हम इसको थोड़ा और आगे बढ़ा रहे हैं तो ये जिस पॉइंट पे मिली ये पॉइंट आपका ए है। आप देख रहे हो कितना बड़ा पॉइंट हो, कितना दूर जाके मिला है। इन क्वेश्चंस में ये ऐसे ही होते हैं। और फिर अब आप इसको ऐसे मिलाओगे, देख रहे हो ये आपका ए बी सी ट्रायंगल बना है। तो आप ये, आपको जितना भी आप पेज, कॉपी का पेज लेते हो उसको बिल्कुल बॉटम लाइन में आपको ड्रॉ करना चाहिए, बिल्कुल नीचे से शुरू करना चाहिए, क्योंकि डिफरेंस अक्सर जाके बहुत आगे जाके मीच करता है। इस तरीके से आपका required triangle A B C बन गया। और इसके लॉजिक वही रहेंगे जैसे पहले थे, ठीक है। सेम लॉजिक पे आपका रीजनिंग प्रूव हो जाएगी कि why this is the required triangle. Okay, I hope आपको समझ में आ गया होगा, दोनों के सेम स्टेप्स हैं, ठीक है। इसके साथ हम इस वीडियो को ओवर करते हैं बच्चों। कमेंट सेक्शन में कमेंट करना तुम्हें समझ आया कि नहीं समझ आया, ठीक है। हम फिर मिलते हैं बच्चों। Okay, bye bye.